राशि मेष ओवरव्यू।
आज आप अपने कार्यस्थल पर खूब मेहनत करेंगे और आपको अपनी उपलब्धियों पर गर्व होगा, लेकिन आज आपको अपने परिवार के साथ भी कुछ समय गुजारना चाहिए।
राशि मेष रोमांस।
आज आपकी किसी अति आकर्षक व्यक्ति से मुलाकात की प्रबल संभावना है। संभव है आप उससे कार्यस्थल पर मिलें। ये मुलाकात आपके लिए बहुत रोचक साबित हो सकती है। कार्यस्थल से बाहर निकलने तक रोमांस को ज्यादा तूल देने से बचें।
राशि मेष करियर।
आज आप काम के बढ़ते बोझ से परेशानी सी महसूस करेंगे। दूसरी ओर अपनी ऊर्जा शक्ति के बल पर आप काम के बढ़ते बोझ को आसानी से वहन कर लेंगे। थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि जल्दबाजी में लिए गए निर्णय आपके लिए हानिकारक भी हो सकते हैं। परेशानियों से बचने के लिए आपको कोई भी निर्णय लेने से पहले एक बार फिर से सोच लेना चाहिए।
राशि मेष फाइनेंस।
आज किसी नए करार पर हस्ताक्षर करने से पहले होशियार रहना पड़ेगा। बेहतर तो ये होगा कि आप पहले किसी विधि सलाहकार से इस विषय में सलाह ले लें। अगर आपने बिना ठीक से पढ़े सुने किसी मसौदे पर हस्ताक्षर कर लिया तो हो सकता है आप भविष्य में किसी बड़ी मुसीबत में फंस जाएं।
राशि मेष हेल्थ।
आज आप कल रात के सपने से परेशान हो सकते हैं। इससे आप ढंग से आराम भी नहीं कर सकते। ज्यादा परेशान न हों और सकारात्मक सोच लाएं और पर्याप्त आराम करें।
राशि वृष ओवरव्यू।
मिली जुली भावनाएं आज आपको दुखी रखेंगी। अपने मूड पर काबू रखते हुए खुश रहने की कोशिश करें। आज आप वो ही करें जो करना आपको अच्छा लगता है, फिर वो चाहे गाना गाना हो, किताब पढ़ना हो या फिर दोस्तों के साथ गप्पे मारना ही क्यों ना हो।
राशि वृष रोमांस।
साथी के दूर होने के कारण आप महसूस करेंगे कि आपसे लापरवाही बरती जा रही है, आप पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। आप देखेंगे कि आपका साथी अपने कार्यकलापों में बहुत ज्यादा व्यस्त होने के कारण आप पर भरपूर ध्यान नहीं रख पा रहा। अपने साथी को उसकी लापरवाही से खुले दिल से अवगत कराएं। देखें कि आपसी प्यार एवं ईमानदारी इन दूरियों को मिटा दे। ये कठिन समय जल्दी ही बीत जाएगा।
राशि वृष करियर।
आज अपने कार्यस्थल पर आपको ऐसे तरीके ढूंढने होंगे जिनसे कि आप अपने कर्मचारियों को उनकी उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए प्रेरित कर सकें। इन दिनों आपको बहुत से कामों को समय पर पूरा करना होगा, जिसके लिए आपको अधिक प्रयास करने होंगे। आज अपने कर्मचारियों को प्रेरित करने के लिए अपनी रचनात्मकता का प्रयोग करें और उनकी सराहना करना ना भूलें। उन्हें इस बात का भी एहसास दिलाते रहें कि वो कितने महत्वपूर्ण हैं।
राशि वृष फाइनेंस।
काफी कड़ी मेहनत के बाद आखिरकार आज आपको कुछ आर्थिक लाभ मिलता दिखेगा। इस पैसे को जोखिम भरे निवेश में लगाने से बेहतर है कि किसी सुरक्षित निवेश में लगाएं। किसी लेन देन या बड़े निवेश के लिए आज का दिन ठीक नहीं है।
झटपट लाभ कमाने से बेहतर है कि सुरक्षित निवेश करें।
राशि वृष हेल्थ।
आज सोने से पहले थोड़ी साधना करें ताकि आपके दिमाग को आराम मिले। आपके पास बहुत कुछ सोचने को है जिससे आपकी रातें भी आरामदायक नहीं रहेंगी। आप सोने में आने वाले विघ्न को दूर करें, तभी आप सुबह को ताज़ा महसूस करेंगे।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आप अपने काम से संबंधित किसी यात्रा पर जा सकते हैं, लेकिन ये भी हो सकता है कि आप ये यात्रा अपने दोस्तों के साथ ही करें। कुछ भी हो, आपकी ये यात्रा सफल रहेगी। अपना कैमरा अपने साथ ले जाना न भूलें। आप अपनी मीठी यादों को इसमें कैद कर सकते हैं।
राशि मिथुन रोमांस।
अपने साथी के साथ आज के दिन आप भरपूर चटकारे लेंगे। रोजाना की तनावपूर्ण दिनचर्या से कुछ समय निकालकर साथ बैठें एवं अपने प्यार को तरोताजा कर लें। आपके शारीरिक संबंध बहुत अच्छे नहीं होंगे, तथापि साथ बैठकर कुछ मनोरंजन अवश्य करें।
राशि मिथुन करियर।
कार्यक्षेत्र में अपनी मेहनत व ईमानदारी से ही आप बढ़ते काम के बोझ को संभाल पाएंगे। आपकी मेहनत से आपको व आपकी संस्था दोनों को भी लाभ होगा। काम में कोताही करने पर संस्था इसे आपकी कमजोरी के रूप में ले सकती है, इसलिए निरंतर प्रयास जारी रखें। भविष्य में आपको इससे लाभ जरूर होगा।
राशि मिथुन फाइनेंस।
आज का दिन आप काफी सारे खर्चों में अपना बटुआ खाली कर देंगे। आज आपका धन किसी विद्युत उपकरण या सुविधा में खर्च होगा। ये ध्यान रखें कि जो भी आप खरीद रहे हैं वो आपकी क्रय शक्ति के दायरे में है और इससे आपका बजट नहीं खराब हो रहा। अपनी खरीद को संभाल कर करें। ऐसा ना हो कि इस खरीद से आपका बटुआ खाली भी हो गया और वो वस्तु दूसरे दिन खराब भी हो गई।
राशि मिथुन हेल्थ।
आज आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा, परंतु खाने और व्यायाम पर ध्यान दें, इससे आपको फायदा मिलेगा। अगर आपका वजन बढ़ रहा है तो यह उचित समय है इस पर ध्यान देने का। आपको इसका असर एक रात में तो नहीं, परंतु आने वाले समय में मिलेगा।
राशि कर्क ओवरव्यू।
कोई कानूनी फैसला अब आपके हक में रहेगा। अब आपको अपने प्रयासों का फल मिल सकेगा। सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन आपको अपने गुस्से को काबू में रखना होगा। अब खुशियों का समय आ गया है। अब से ये कानूनी मुद्दा आपको परेशान नहीं करेगा।
राशि कर्क रोमांस।
आपका संबंध आज बहुत संतुष्टि लाएगा। आपका फायदा अपने प्रेम प्रसंग को बढ़ाने व अनेक मन बहलाने के कामों से गहरा करने में है। अपना प्यार दिखाने के लिए किसी खास दिन का इंतजार न करें। अपने संबंध के लिए हर दिन को खास दिन बनाएं।
राशि कर्क करियर।
आज सफलता की इच्छा के कारण आप थोड़ा सा खतरा मोल लेने को भी तैयार रहेंगे। अच्छी बात यह है कि आपका विश्वास इसमें आपकी मदद करेगा। छोटी सी असफलता भी आपको कुछ ना कुछ सिखा सकेगी। अगर कोई परेशानी बड़ी दिखे तो भी घबराएं नहीं, उसे भी हल करने की कोशिश करें।
राशि कर्क फाइनेंस।
कुछ अज्ञात कारणों से आप जो चाह रहे थे वो आपको हासिल नहीं होगा। व्यवसाय में लगे आप में से कई लोगों को हैरानी होगी कि सब कुछ करने के बावजूद मनचाही चीज नहीं मिली। आप शायद ये भी सोचें कि आज तो सब कुछ अच्छा दिख रहा है, पर सप्ताहांत में परिणाम से आप निराश हो सकते हैं। अच्छा है कि आज आप दूसरे विकल्प भी देखने शुरू कर लें। हालांकि ऐसा नहीं है कि आपके मौजूदा काम में सब कुछ खत्म ही हो गया, फिर भी पहले से ही संभल कर चलें तो बुरा ही क्या है।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, जिससे आपका आत्मविश्वास ऊंचा रहेगा। कुल मिलाकर आपके अच्छे हालात हैं। आप आनंद लें, जिम जाएं और मिली हुई सहूलियत का फायदा उठाएं।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज शायद आपको अपने घर अथवा व्यवसाय के बारे में कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना पड़े। फैसला करने से पहले बुरे भले का विचार कर लें तो अच्छा होगा। आज का दिन किसी अनुसंधान अथवा कोई निर्णय लेने के लिए बहुत ही अच्छा है। अगर आप खुले दिमाग से सोचें तो आप पाएंगे कि मुश्किल से मुश्किल निर्णय भी आसानी से लिए जा सकते हैं।
राशि सिंह रोमांस।
आप किसी दूर रहने वाले पार्टनर के साथ निरंतर संवाद बनाए रखेंगे। अड़चनों के बावजूद आपको लगेगा कि बात कहाँ जा रही है। आप स्वाभाविक रहें और जो हो रहा है उसे देखते रहें। ऐसा संकेत नहीं है कि आपको उसे पैदा होने से पहले ही खत्म कर देना चाहिए। इससे आपका भविष्य दुष्प्रभावित हो सकता है।
राशि सिंह करियर।
हालांकि आपकी नौकरी ठीक से चल रही है, फिर भी आप पाएंगे कि आपके लिए काम के कई ऐसे दरवाजे खुले हुए हैं जिनकी कि आपने कल्पना भी नहीं की थी। जो योजनाएं आपके हाथ में हैं, उनके अलावा और बहुत सा काम आपके हाथ में रहेगा। कार्यक्षेत्र में मिलने वाले शुभ समाचार को सुनने के लिए अपने आंख कान खोल कर रखें।
राशि सिंह फाइनेंस।
रुपए पैसे को लेकर थोड़ा दबाव तो होगा, पर आप अपने गंभीर प्रयासों से इससे पार पा लेंगे। निवेश के मामले में आप कुछ नए प्रयोग करें और नए विचार और नई योजना पर भी विचार करें। आपकी आर्थिक सफलता आपके खुद के निर्णय पर ही निर्भर करेगी। इस मामले में दूसरों को दखल नहीं देने दें। दिल की सुनिए, सब अच्छा होगा।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आपको थोड़ा तनाव रहेगा। आप कुछ ऐसी क्रियाएं करें जैसे किताब पढ़ना, दोस्तों के साथ बाहर घूमना, ताकि आप उदासीनता से बाहर आ सकें।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आध्यात्म की ओर आपका रुझान ज्यादा रहेगा। आप अपनी जिंदगी में धर्म के महत्व को जान पाएंगे। आज आप अपने भीतर झांकना चाहेंगे और इसके लिए ये समय बिल्कुल सही है। इस राह पर चलने से आपको सुख शांति मिलेगी।
राशि कन्या रोमांस।
दंपतियों को आज मनोरंजन के अवसर मिलेंगे जो कि एक लंबे समय से नहीं मिल पाए थे।
आज की रात रोमांस से भरपूर एक यादगार रात होगी, जिससे आपको भरपूर खुशी मिलेगी।
राशि कन्या करियर।
आज आपको नौकरी का वो प्रस्ताव मिलेगा जिसका विचार लंबे समय से आपके मन में चल रहा था। ये प्रस्ताव आपके सामने राहत के समान भी हो सकता है, क्योंकि आप नई नौकरी तलाश रहे हैं। नौकरी बदलते समय ये सोचें कि ये बदलाव आपके लिए सही है या नहीं। दीर्घावधि के लक्ष्यों की ओर ध्यान दें।
राशि कन्या फाइनेंस।
आज काफी दिनों के बाद आप खरीदारी करने के लिए जाने वाले हैं। अपने मनोरंजन के लिए थोड़ा बहुत खर्च कर देना ठीक है, लेकिन सब कुछ लुटा देना ठीक नहीं है। आज आपको मनोरंजक खरीदारी और बचत दोनों का संतुलन बनाकर रखना है।
राशि कन्या हेल्थ।
अगर आप सांस से संबंधित परेशानी से ग्रसित हैं तो आज आप खुद को बेहतर महसूस करेंगे। ये परेशानी लंबे समय से चली आ रही थी। अगर आपको लक्षण आते और जाते नजर आ रहे हैं तो डॉक्टर की सलाह लें। अगर आपको इस परेशानी से निजात मिली है तो इस नए बदलाव को खुशी से मनाएं।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप अपनी सीमाओं से बाहर आकर कोई जोखिम उठाना चाहेंगे। आप अपनी जिंदगी में बहुत सी चीजों को आगे बढ़ाना चाहेंगे, जैसे आपके रिश्ते, आपका व्यवसाय आदि। साथ ही आप रोमांच भरे खेल भी खेलना चाहेंगे। आज आपका मन जो कुछ भी करने को करे वही करें।
राशि तुला रोमांस।
अकेले व्यक्ति जो अपने ऑफिस के किसी व्यक्ति को प्रस्ताव भेजना चाहते हैं, आज धीरज रखें। जल्दबाजी के बजाय उस व्यक्ति को और अच्छी तरह जानने की कोशिश करें। ऐसी संभावना है कि यह प्रस्ताव उसकी तरफ से आ जाए।
राशि तुला करियर।
आज आपको अपने जीवन के बहुत से क्षेत्रों में सफलता मिलने से खुशी होगी। आप पाएंगे कि आपके घर व करियर में सब कुछ आपकी सोच के अनुसार ही हो रहा है। पारिवारिक रिश्ते इस समय मधुर हैं और कोई भी तनाव आसानी से दूर हो सकता है। घर में सुख शांति भरा माहौल होने के कारण अंत में आपको आराम मिलेगा। आज आपको पूरा मजा लेना चाहिए।
राशि तुला फाइनेंस।
आर्थिक लाभ के बड़े अच्छे मौके आज आपके सामने होंगे, लेकिन बस मौके का फायदा उठाने के लिए आपको बड़ी ही ठोस और सटीक नीति बनाकर चलना होगा। आप में इतनी समझदारी और चीजों को जानने की तत्परता है कि आप आर्थिक मोर्चे पर आ रही समस्याओं से तुरंत निजात पा लेंगे। कामकाज में आ रही किसी मुश्किल स्थिति से निपटने के लिए कुछ बड़े कदम उठाइए। सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़िए, हर मंजिल आसान है।
राशि तुला हेल्थ।
आज आप अपने परिवार वालों के साथ सेहत की जांच के लिए जाएं। ध्यान रहे दांतों की जांच जरूर कराएं और पाचन क्रिया भी ठीक चले।
आज अगर आपने ध्यान लगाकर चेकअप करा लिया तो आप भविष्य में आने वाली परेशानी से बच जाएंगे।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आपको अपने गुरु की सलाह अपने लंबे समय से चले आ रहे दुखों को खत्म करने के लिए लेनी चाहिए। आपने अपनी तरफ से सब कुछ ठीक करने की कोशिश की, लेकिन ये वक्त है अपने ऐसे ही जानकार की सलाह लेने का जो आपके करीब हो और आपकी परवाह करता हो। अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए उनकी सलाह का उपयोग करने में जरा भी न हिचकें।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आप दोनों के बीच आपसी नजदीकी और जज्बात आज उफान पर हैं। आप दोनों में से कोई एक रिश्ते को गहरा बनाना चाहता है। अपनी भावनाओं को खुलकर जाहिर करें और सुनें भी। आप दोनों के रिश्ते में नई ऊंचाई आ सकती है।
राशि वृश्चिक करियर।
काम के क्षेत्र में आपके पास बहुत से विकल्प हैं, जिनमें से कुछ सुरक्षित हैं और कुछ में खतरा भी है। अब आपको ये निर्णय लेना है कि आपको क्या करना है। सभी विकल्पों पर ठीक से विचार करके उनकी अच्छाइयों व बुराइयों को ध्यान से समझने की कोशिश करें। अगर आप जवान हैं तो कितना भी बड़ा खतरा झेल सकते हैं।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज का दिन आपको सभी तरफ से लाभ पहुंचाने वाला है। आपको आज इस बात का बड़ा संतोष होगा कि आपकी स्थिति अब सुदृढ़ हो रही है। आपकी कोई लॉटरी तो नहीं निकलने वाली, लेकिन इतना तो है कि आपकी परीक्षा का अच्छा परिणाम तो मिलने ही वाला है। चिंतित न हो, कुल मिलाकर आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होती जा रही है और निकट भविष्य में इसमें कोई गिरावट का भी डर नहीं है।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आप बच कर रहें, ज्यादा तनाव और टेंशन से ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। दिमाग को ठंडा रखें और ज्यादा टेंशन ना लिया करें। आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है, क्योंकि अगर आपको शुगर की समस्या होगी तो आपको ज्यादा कसरत करनी पड़ सकती है।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज आप अपने परिजनों की जिंदगी को प्यार से भर देंगे। आज का दिन परिवार के साथ बिताने का है। आपके परिजन आपके प्यार को सराहेंगे। आज आपकी दोस्ती में भी और मजबूती आएगी। आप अपनी ऊर्जा और समय का प्रयोग अपने रिश्तों को और मजबूत बनाने में करेंगे।
राशि धनु रोमांस।
आज आपके किसी खास व्यक्ति के साथ मिलने के संकेत हैं। बाहर निकलकर सामाजिक मेलजोल करें। अपने जज्बातों को ऊंचा बनाए रखें। आपका पार्टनर आसपास हो सकता है। उसके साथ नए रिश्ते की पूरी संभावना है।
राशि धनु करियर।
आज आपके सामने कुछ ऐसे विकल्प आएंगे जिनके विषय में आपने कभी सोचा भी नहीं था। हो सकता है इनमें से कुछ ऐसे हों जिनका आपके वर्तमान कार्यक्षेत्र से कोई संबंध ही न हो, लेकिन यदि ये प्रस्ताव आकर्षक हैं तो इनके विषय में सोचना और भविष्य बनाना सही होगा।
राशि धनु फाइनेंस।
चैरिटेबल संस्थाओं को आज खूब दान मिलने की उम्मीद है। इन्हें किसी नए प्रोजेक्ट के लिए ग्रांट या दान मिल सकता है। दूसरी ओर अगर आप समाज सेवा के लिए अपनी जमी जमाई मोटी तनख्वाह वाली नौकरी छोड़ने की सोच रहे थे तो आज ये काम कर डालें।
राशि धनु हेल्थ।
आपके स्वास्थ्य के मार्ग में आने वाली किसी भी तरह की परेशानी दूर हो सकती है। आपकी सेहत में सुधार आएगा और आपकी जिंदगी में खुद ब खुद अच्छा बदलाव नजर आएगा। ध्यान रहे, आप इस सकारात्मक छवि को अपनी जिंदगी में इस्तेमाल करते रहें, क्योंकि इसका आपकी जिंदगी पर अच्छा असर पड़ रहा है।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज का दिन अपनी रचनात्मकता को बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप अपनी रचनात्मकता को बढ़ाना चाहते हैं तो आज का दिन बहुत ही अच्छा है। इस अवसर का लाभ उठाएं और नए तरीके से काम करने का कोई भी मौका हाथ से न जाने दें। आज अपने अंदर के कलाकार को बाहर आने दें।
राशि मकर रोमांस।
आज आप अपने सुखद दायरे से निकलकर प्रेम खोजने का जोखिम उठाएंगे। याद रखें, बिना जोखिम उठाए कुछ प्राप्त नहीं होता। आपके व आपके प्रेमी के बीच नए समीकरण बन सकते हैं।
राशि मकर करियर।
यदि आप लंबे समय से अपनी नौकरी को बदलने की सोच रहे हैं लेकिन कोई अवसर हाथ नहीं आ रहा है, तब आज किसी पुराने मित्र से किसी संभावना की प्राप्ति हो सकती है। इस अवसर को स्वीकार करते हुए पूरे मन से अपनाएं और आप देखेंगे कि यही अवसर आगे चलकर आपके लिए सही भविष्य बनेगा।
राशि मकर फाइनेंस।
यदि आज आप अपने लिए कुछ संपत्ति खरीदने का मन बना रहे हैं, तब इस काम को कुछ और समय के लिए स्थगित किया जाना चाहिए, क्योंकि आपके ग्रह आपके पक्ष में नहीं हैं और इसके चलते निकट भविष्य में नुकसान होने की आशंका है। यदि आप नए घर में भी जाकर बसने की सोच रहे हैं, तब कुछ समय के लिए रुककर इस समय को गुजर जाने दीजिए व बाद में आगे बढ़ने का निर्णय लीजिए।
राशि मकर हेल्थ।
आज आप स्वादिष्ट और स्वच्छ खाना पसंद करेंगे। आज खूब मस्ती करें, क्योंकि ऐसे दिन बार-बार नहीं आते हैं। आज आपको स्वादिष्ट भोजन करने में बहुत मजा आएगा, मगर इसके साथ आप ये भी ध्यान रखें कि आप उतनी ही ज्यादा कैलोरीज ले रहे हैं।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
अगर आपके दोस्त या रिश्तेदार समुद्र पार से आए हुए हैं तो शायद आज वो आपसे मिलने आपके घर आ सकते हैं, इसलिए अपने घर की साफ सफाई करके तैयार रहें। आपकी खातिरदारी के बदले में आपको उनसे परदेश में छुट्टियां बिताने का निमंत्रण मिल सकता है।
राशि कुंभ रोमांस।
यदि आप अभिभावक हैं तो अपने विवाहित बच्चों के संबंध में अपनी सीमाएं निश्चित कर लें। आपके द्वारा भले के लिए दी गई सलाह का आपके बच्चों पर नकारात्मक असर हो सकता है। बच्चों की शादी के विषय में आदरपूर्ण दूरी बनाए रखें।
राशि कुंभ करियर।
व्यवसायी, खास तौर से जिनका छोटा मोटा व्यवसाय है, आज शायद उन्हें अपने कर्मचारियों को लेकर कुछ परेशानी का सामना करना पड़े। चाहे कितनी भी मजबूरी हो, फिर भी किसी तरह का नकारात्मक निर्णय न लें। वो लोग जो वित्त से संबंधित काम करते हैं, उन्हें आज अपने लक्ष्यों को पाने में परेशानी होगी।
राशि कुंभ फाइनेंस,
यदि घर से थोड़ी मदद मिल जाए तो आज किसी नए क्षेत्र में सफलता के संकेत हैं। कुछ दिनों से आप जो एक नई योजना बना रहे थे, उस पर काम शुरू करने के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है। यदि आज यह शुरू हुआ तो भविष्य में इसका बड़ा फायदा मिलने वाला है। इसे शुरू करें तो फिर इस पर गंभीरता से लग जाइए, क्योंकि मेहनत करेंगे तभी सफलता मिलेगी।
राशि कुंभ हेल्थ,
आज आपको रोड पर चलते समय बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है। तारे संकेत कर रहे हैं कि अगर आपका किसी यात्रा पर जाने का मन बन गया है तो उसे टाल दें। अगर हो सके तो कोशिश करें कि आप किसी वाहन के पीछे ना चलें। बाद में पश्चाताप करने से अच्छा होगा कि आप पहले ही सावधानी बरतें।
राशि मीन ओवरव्यू,
आज आप अपने घर की सजावट को एक नया रूप देना चाहेंगे। इससे आपको अपनी जिंदगी में भी नएपन का एहसास होगा। घर में किए गए ये परिवर्तन आपके अंदर के परिवर्तन को ही दर्शाएंगे। एक बात का ध्यान रखें कि आप सजावट के लिए केवल वो ही सामान खरीदें जिसकी आपको जरूरत है। फिजूल खर्ची से बचें।
राशि मीन रोमांस,
आज आपके रिश्तों में गलतफहमी एवं तनाव पैदा हो सकता है, जिसे दूर होने में कुछ समय लगेगा। शुरू में ध्यान न देने के कारण समस्या गंभीर हो गई है। इसे दूर करने के लिए साथ बैठकर बातचीत द्वारा आराम से हल ढूंढा जा सकता है। इस समस्या के बारे में चर्चा से न बचें।
राशि मीन करियर,
विद्यार्थी आज अपने भविष्य को लेकर आशान्वित दिखाई देंगे, खासकर यदि वे किसी सहकारिता क्षेत्र के व्यवसाय में काम करना चाहते हैं। इस दौरान कई विकल्पों के सामने होने के कारण आप भ्रमित होंगे। आपको सही निर्णय लेना चाहिए जो लंबे समय तक चल सके।
राशि मीन फाइनेंस,
आज के दिन आपको नवीन व सकारात्मक वित्तीय विकास के संकेत मिलेंगे। ये किसी प्रकार की पदोन्नति या वेतन वृद्धि हो सकती है। यदि आप अपना व्यवसाय भी चलाते हैं, तब आज आय के नवीन स्रोत मिलने की उम्मीद है। इन वित्तीय संभावनाओं का लाभ उठाइए और अपने भविष्य के वित्तीय लक्ष्यों को पूरा कीजिए।
राशि मीन हेल्थ।
आज आप किसी से किसी समस्या से संबंधित सलाह लेंगे। हो सकता है ये सलाह आपको परिवार में से कोई दे या फिर कोई विश्वसनीय मित्र या फिर पढ़ा लिखा सलाहकार आपको दे। जिससे भी आपको ये सलाह मिलेगी वो आपकी परेशानी को दूर करने के लिए लाभकारी होगी।